विद्यार्थी मित्र हो नमस्कार. मी L.D.Dhage आमच्या इनोव्हेटिव्ह पब्लिकेशनच्या डिजिटल प्लॅटफॉर्मवर आपले हार्दिक हार्दिक स्वागत करतो. विद्यार्थी मित्र हो, आपणास माहीतच आहे की सध्या आपण MCQs ची टॉपिक निहाय व्हिडिओ सिरीज पाहत आहोत. मागील व्हिडिओमध्ये आपण युनिट क्रमांक 15 डोमेस्टिक अप्लायन्सेस यावरील काही महत्त्वपूर्ण MCQs पाहिले. पुन्हा एकदा आज आपणासमोर आमच्या पब्लिकेशनचे लेक्चरर शेख हैदर सर घेऊन आले आहेत आपले सोळावे युनिट TRANSFORMER यावरील काही महत्त्वपूर्ण MCQs. विद्यार्थी मित्र हो, हा व्हिडिओ आवडल्यास लाईक करा, शेअर करा व आमच्या youtube चॅनलला सबस्क्राईब करा. त्याचबरोबर बेल आयकॉनमधील ऑल नोटिफिकेशनला क्लिक करण्यास विसरू नका. चला तर मग पाहूयात आपले सोळावे युनिट TRANSFORMER यावरील MCQs.
तो पहला सवाल है, what is the composition of steel and silicon steel in transformer core? यानी TRANSFORMER कोर में सिलिकॉन स्टील और स्टील में का कितना हिस्सा होता है? यहाँ पर option number A steel 93% and silicon 7%, option number B है स्टील 95% एंड सिलिकॉन 5%, ऑप्शन नंबर सी है स्टील 97% एंड सिलिकॉन 3%, ऑप्शन नंबर डी है स्टील 90% एंड सिलिकॉन 10%। अब यहाँ पर जब भी हम कोर बनाएंगे, कोर TRANSFORMER का कोर बनाएंगे, उसमें हम सिलिकॉन स्टील का इस्तेमाल करते हैं, जहां पर सिलिकॉन और स्टील ये दोनों का कॉम्बिनेशन होता है। अब यहाँ पर इसमें 93% जो स्टील रहता है और 7% सिलिकॉन का हम उसमें ऐड करते हैं, एक मिश्र धातु बनाएंगे हम, सिलिकॉन स्टील ऐसा एक धातु बनाते हैं। इसकी वजह होती है अगर हम इसमें सिलिकॉन ऐड करेंगे तो वहां पर जो मैग्नेटिक लॉस जो होंगे वो कम से कम होंगे और उसकी जो मैग्नेटिक परमेबिलिटी है वो और बढ़ जाएंगी, इसलिए हम वहां पर सिलिकॉन का इस्तेमाल करते हैं 7%। तो यहाँ पर हमको सब कंपोजिशन क्या है, सिलिकॉन कितना और स्टील कितना। आप यहाँ पर होगा ऑप्शन नंबर ए जो है, जहां पर स्टील का कितना है 93% और सिलिकॉन है 7%, यानी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए स्टील 93% और सिलिकॉन 7%। अगला सवाल है, which construction technique is used to reduce copper loss in large transformer? अब यहाँ पर हमको सवाल किया गया है कि ऐसा कौन सा टेक्निक का हम इस्तेमाल करेंगे जहां पर लार्ज TRANSFORMER में हम कॉपर लॉस रिड्यूस कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए है use of laminated core, option number B है use stepped arrange core, option number C है by reducing core thickness, option number D है by using green oriented core. अब यहाँ पर हमको सवाल किया गया है कि ऐसा कंस्ट्रक्शन टेक्निक कौन सा इस्तेमाल करेंगे जहां पर कॉपर लॉस हमारे कम से कम होंगे।
अब हमें कॉपर लॉस अगर कम से कम करना है तो हम वहां पर स्टेप कोर का इस्तेमाल करते हैं। कहा कौन सा? स्टेप्ड कोर। ये स्टेप्ड कोर में क्या होता है कि जो कंडक्टर है, कंडक्टर जितना पास हो सके उतना पास कोर के पास से क्या होगा, जाएगा। इसमें क्या हुआ, जो कॉपर का रिक्वायरमेंट है वो कम हो जाएंगे और जिस वजह से अगर कॉपर कम होगा तो कॉपर की वजह से होने वाले लॉसेस भी क्या होंगे, कम होंगे। इसलिए कम से कम कॉपर लॉसेस के लिए हमको स्टेप कोर के अरेंजमेंट करना होगी। यानी यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर होगा option number B, use stepped core arrangement. अगला सवाल है, what is the advantage of stepped core arrangement in large transformer. यानी लार्ज TRANSFORMER में स्टेप्ड कोर का एडवांटेज, फायदा क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए है reduce eddy current loss, option number B है reduce hysteresis loss, option number C है minimise copper loss, option number D है reduce the space of core. अब यहाँ पर हमको सवाल किया गया है कि एडवांटेज क्या है स्टेप कोर का। जैसा पिछले क्वेश्चन में हमने देखा था कि स्टेप्ड कोर में क्या होता है कि जो कॉपर का रिक्वायरमेंट साइज है वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप हम जैसा इस्तेमाल कोर करेंगे तो कॉपर क्या होता है, जो कॉपर वाइंडिंग है वो वाइंडिंग का क्या होता है, हर वाइंडिंग का टर्न कोर के पास से जाएगा, जितना पास से जाएगा उतना क्या हो जाएगा, उसकी साइज क्या हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी। अब जैसा कॉपर की साइज रिड्यूस हो जाएंगी तो कॉपर की साइज कम है तो कॉपर से जो लॉस होंगे वो कॉपर लॉस भी क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे, क्योंकि ऑलरेडी कॉपर की साइज कम होगी। तो यहाँ पर क्या हुआ, ऑप्शन नंबर सी जो है मिनिमाइज कॉपर लॉस, ये क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला सवाल है, which power loss is assessed by open circuit test on transformer. अब यहाँ पर हमको सवाल किया गया है कि TRANSFORMER में ओपन सर्किट टेस्ट द्वारा कौन सा लॉसेस का हम मूल्यांकन करेंगे, यानी कौन से लॉस हम फाइंड कर सकते हैं। Option number A hysteresis loss only, option number B है eddy current loss only, option number C है core loss only, option number D है कॉपर लॉस। अब यहाँ पर हम TRANSFORMER पे ओपन सर्किट इसलिए करते हैं ताकि हम उसे कोर लॉस फाइंड कर सके। अब यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर ए है हिस्टेरिसिस लॉस ओनली और एडी करंट लॉस, जो हिस्टेरिसिस लॉस है और एडी करंट लॉस है, दोनों लॉस जो है वो दोनों लॉस किसके है, कोर लॉस के दो पार्ट है। मतलब यह कोर लॉस है तो इसी का ये पार्ट है और इसी का दूसरा पार्ट क्या है, हिस्टेरिसिस लॉस। मतलब हिस्टेरिसिस लॉस और एडी करंट लॉस दोनों का अगर मिला ले तो क्या होता है, कोर लॉस। अब जब भी हम TRANSFORMER की ओपन सर्किट टेस्ट लेते हैं तो हमको जो भी हम वहाँ पे इनपुट साइड जो वैट मीटर लगाएंगे तो टोटल वैट मीटर का जो रीडिंग होगा वो क्या रीड करेगा, एक तो no load current copper loss होगा और दूसरा क्या रहेगा, कोर लॉस। तो जो नो लोड की वजह से करंट क्या होगा, करंट की वैल्यू क्या आती है बहुत ही कम, यानी वेरी निग्लिजिबल, हम उसको इजीली निगलेक्ट कर सकते हैं। अब बचा क्या है, तो हमारे पास टोटल कोर लॉस। तो मेजर, मेजोरिटी क्या होगा, जब भी हम ओपन सर्किट टेस्ट लेंगे तो हमको टोटल कोर लॉस मिलेंगे, जिसमें क्या होगा वो एडी करंट और हिस्टेरिसिस लॉस दोनों होंगे। यानी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C core losses.
अगला सवाल है, why the core of current transformer is having low reactance and low core losses. यानी करंट TRANSFORMER की जो कोर है उसका रिएक्टेंस और रिएक्टेंस लॉसेस क्यों कम होते हैं। ऑप्शन नंबर ए है minimize the error in reading, option number B है maintain constant output, option number C है prevent high static shield, option number D है टू मिनिमाइज द बर्डन। अब यहाँ पर अगर हम कोर का, TRANSFORMER के कोर का अगर रिएक्टेंस अगर हम कम करते हैं तो वहां पर क्या होगा, मिनिमाइज क्या हो जाएगा, उसका मैग्नेटाइजिंग करंट क्या हो जाएगा, कम से कम हो जाएगा। और मैग्नेटाइजिंग करंट की वजह से जो होने वाले लॉसेस है और वो एरर है, वो एरर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। इसलिए हम क्या करते हैं, जो करंट TRANSFORMER कोर है वो कैसे बनाते हैं, लो रिएक्टेंस से, ताकि उससे जो एरर जो आएगा, जो रीडिंग के टाइम जो एरर आएंगे वो क्या हो जाएंगे, कम से कम हो जाएंगे। इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर, सही आंसर होगा option number A, to minimize the error in reading. अगला सवाल है, which type of transformer is use for high frequency application. यानी हाई फ्रीक्वेंसी एप्लीकेशन के लिए कौन से टाइप TRANSFORMER का हम इस्तेमाल करेंगे। ऑप्शन नंबर ए है ring core transformer, option number B है green oriented core transformer, option number C है silicon steel core transformer, option number D है फेराइट कोर TRANSFORMER. अब यहाँ पर हम अगर हाई फ्रीक्वेंसी यानी रेडियो फ्रीक्वेंसी पे अगर हमको अगर TRANSFORMER का इस्तेमाल करना है तो हम वहां पर फेराइट कोर TRANSFORMER का इस्तेमाल करेंगे। यानी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D ferrite core transformer. अगला सवाल है, how does the moisture is control in breather fitted on power transformer. यानी ब्रीदर फिटेड TRANSFORMER में हम मॉइस्चर यानी गीला हम कैसा कंट्रोल कर सके, यानी किस तरह से हम उसको नियंत्रण में ला सकेंगे। ऑप्शन नंबर ए है using ammonium jelly, option number B using silica gel, option number D है using sodium carbonate, option number D है यूजिंग TRANSFORMER ऑयल। अब यहाँ पर हमको सवाल किया गया है कि TRANSFORMER के अंदर अभी जो ब्रीदर फिटेड अगर जहाँ पर TRANSFORMER है उसके अंदर हम मॉइस्चर कैसा कंट्रोल करेंगे। अब जैसे TRANSFORMER के ऊपर अगर लोड बढ़ता है तो उसका जो ऑयल टैंक में का जो ऑयल है वो क्या होता है, एक्सपांड होने लगता है। और जैसे ही लोड कम होगा तो अब क्या होगा कि जो ब्रीदर फिटेड है, ब्रीदर के कार्टेज से जो आउटर एयर है वो एयर का होगा TRANSFORMER के अंदर आएगा, थ्रू कहाँ से, ब्रीदर थ्रू। अब ब्रीदर के अंदर क्या रहता है, एक सिलिका जेल रहता है। क्या रहता है, सिलिका जेल। और ये सिलिका जेल रहता है जो नॉर्मली जो इनिशियल स्टेज में रहता है, यानी शुरुआती दौर पर इसका कलर क्या रहता है, सफेद यानी व्हाइट या फिर फीके कलर का रहेगा। अब जैसा जैसा इसका इस्तेमाल होगा, अब ये क्या करता है, सिलिका जेल क्या करता है, जो TRANSFORMER क्या करता है, जैसा लोड कम हुआ तो क्या करता है, आउटर जो बाहर की जो एयर है वो क्या करता है, सक करता है। जैसा आप, आप बाहर की जो एटमोस्फेयर की जो एयर जब अंदर आएगी तो उसके अंदर कुछ मॉइस्चर रहेगा, डर्ट धूल मट्टी अगर कुछ अगर रहेगी तो वो क्या करेगा, सिलिका जेल क्या करेगा, उसको एब्जॉर्ब करेगा और वहां से क्या करेगा, TRANSFORMER के अंदर जो भी एयर आएगा वो कैसा रहेगा, ड्राई एयर रहेगा। तो सिलिका जेल यानी ब्रदर ब्रीदर का क्या काम है, जो भी बाहर का एयर जो आ रहा है उसको क्या करना, मॉइस्चर फ्री करना, यानी उसको क्या करना, ड्राई करना, एकदम सूखा करना। अब इस प्रोसीजर में क्या होता है, कभी-कभी सिलिका जेल का अगर ज़्यादा इस्तेमाल हुआ कुछ ड्यूरेशन के बाद सिलिका जेल भी अपना कलर बदलता है, यानी इनिशियल स्टेज में कैसा रहेगा, वो सफ़ेद या फिर फीका कलर का। अब जैसा जैसा उसका इस्तेमाल होता जाएगा वैसा वैसा वो कलर क्या होगा, पिंक यानी गुलाबी कलर का दिखने लगेगा। अब जितना ज़्यादा गुलाबी होगा हमको उतना उसको बाद में क्या करना, उसको रिप्लेस करना होगा। यानी यहाँ पर इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है, option number B using silica gel. अगला सवाल है, why distribution transformer are normally connected as primary in delta and secondary in star. अब यहाँ पर हमको सवाल किया गया है कि जनरली सर्वसाधारण में डिस्ट्रीब्यूशन TRANSFORMER ये प्राइमरी साइड डेल्टा और सेकेंडरी साइड स्टार में ही क्यों कनेक्ट किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए है to avoid overloading, option number B है to easy distribution of three phase four wire system, option number C है to reduce transformer losses, option number D है नन ऑफ these. अब यहाँ पर क्या होता है कि जो डिस्ट्रीब्यूशन TRANSFORMER रहता है, डिस्ट्रीब्यूशन TRANSFORMER की जो प्राइमरी वाइंडिंग रहता है, प्राइमरी वाइंडिंग कैसे रहता है, डेल्टा कनेक्टेड, और सेकेंडरी वाइंडिंग जो रहती है तो सेकेंडरी वाइंडिंग करते हैं हम स्टार कनेक्शन। इसलिए कि जहां पर अगर सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन में हम इस्तेमाल करते हैं थ्री फेज फोर वायर का, अगर स्टार कनेक्शन रहा तो थ्री, तीन फेज ऑलरेडी हमारे पास अवेलेबल होंगे और एक चौथा जो हमारे पास होगा वायर वो होगा न्यूट्रल का, जो कॉमन पॉइंट रहता है तीनों के बीच का, उसको हम बोलेंगे न्यूट्रल। अब यहाँ पर जो डिस्ट्रीब्यूशन हमको लिए इजी जाना, कभी कभी क्या लगता है अगर सिंगल फेज अगर किसी को देना है तो वहां पर हमको एक फेज एक न्यूट्रल की जरूरत लगेगी, और थ्री फेज अगर देना है तो ऑलरेडी हम थ्री फेज उनको किसको भी प्रोवाइड कर सकते हैं। अब यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन इजी होने के लिए हम क्या करेंगे, जो सेकेंडरी वाइंडिंग डिस्ट्रीब्यूशन TRANSFORMER की वो स्टार में ही कनेक्ट करेंगे। यानी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B, to easy distribution of three phase four wire system. अगला सवाल है how to reduce the error in potential transformer, यानी पोटेंशियल TRANSFORMER की एरर हम किस तरह से कम कर सकेंगे। ऑप्शन नंबर ए है using thin laminated core, option number B है providing long magnetic path, option number C है providing good quality core material, option number D है using high flux density material. अब यहाँ पर अगर किसी भी पोटेंशियल TRANSFORMER का अगर हमको क्या करना है, एरर कम कर रहा है, वहां पर हमको गुड क्वालिटी कोर मटेरियल का इस्तेमाल करना हुआ है। यानी ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, provide good quality of core material.
अगला सवाल है, which type of EMF induce in ideal two winding transformer, यानी आइडियल टू वाइंडिंग TRANSFORMER में दिए गए में ईएमएफ में से कौन सा ईएमएफ इंड्यूस होगा। ऑप्शन नंबर ए है mutual induce EMF, option number B है self induce EMF, option number C है statically induce EMF, option number D है डायनेमिकल इंड्यूस ईएमएफ। अब यहाँ पर बात की गई है आइडियल टू वाइंडिंग TRANSFORMER की। अब यहाँ पर कोई भी TRANSFORMER की अगर बात करते हैं हम, ये transfer two winding TRANSFORMER basically work ही इस पे करता है म्यूचुअल इंड्यूस ईएमएफ पर। अब यहाँ पर आइडियल टू वाइंडिंग TRANSFORMER की बात की गई, यहाँ पर क्या होता है कि जब भी हम अगर सपोज प्राइमरी साइड को अगर हमने सप्लाई कनेक्ट करें तो क्या होगा, प्राइमरी वाइंडिंग में क्या होगा, करंट फ्लो होगा। अब इस ये करंट क्या करेगा, खुद का ईएमएफ प्रोड्यूस करेगा। अब ये ईएमएफ की वजह से क्या होगा, इसके अंदर क्या होगा, जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हुआ, ये मैग्नेटिक फील्ड कोर द्वारा क्या होगा, सेकेंडरी साइड जाएगा। अब सेकेंडरी साइड सर्कुलेट होने की वजह से सेकेंडरी वाइंडिंग इसको कट करेंगे। अब सेकेंडरी वाइंडिंग कट करने की वजह से क्या हुआ, वहां पर भी क्या हुआ, ईएमएफ इंड्यूस होगा। अब उसमें क्या हुआ, वहां पर फिर से क्या हुआ, जो करंट फ्लो हुआ उसकी वजह से वो खुद का ईएमएफ प्रोड्यूस करेगा। अब वो करंट क्या हुआ और सर्कुलेट होकर कहाँ पर आएगा, प्राइमरी साइड। अब यहाँ पर क्या होता है, जो भी इंड्यूस ईएमएफ हो रहा है वो कैसा हो रहा है, म्यूचुअली हो रहा है, प्राइमरी और दो सेकेंडरी दोनों साइड में। इसलिए यहाँ पर इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A mutual induce EMF. अगला सवाल है, which material is use to make core of power TRANSFORMER, यानी पावर TRANSFORMER कोर के लिए हम कौन से मटेरियल का इस्तेमाल करेंगे। ऑप्शन नंबर ए है cold rolled grain oriented, option number B है rolled steel, option number C है copper alloy, option number D है सॉफ्ट आयरन। अब हम अगर कभी भी TRANSFORMER की कोर की अगर बात करते हैं तो कोर की प्रॉपर्टी इस तरह से होना चाहिए कि उसका जो क्या है रिलक्टेंस क्या होना कम से कम होना चाहिए। रिलक्टेंस बात क्या होना कम से कम। उसके बाद में परमेबिलिटी, जो मैग्नेटिक परमेबिलिटी वो ज़्यादा से ज़्यादा होनी चाहिए। अब इसके कंपेरेटिव अगर चारों मटेरियल के कंपेयर में अगर कोल्ड रोल्ड कॉपर अलॉय और सॉफ्ट आयरन के कंपेयर करें तो कोल्ड रोल्ड ग्रेन ओरिएंटेड की जो मैग्नेटिक परमेबिलिटी है वो सबसे ज़्यादा है। अब हम यहाँ पर अगर पावर TRANSFORMER की बात करें तो वहाँ पर भी हम कोल्ड रोल्ड ग्रेन ओरिएंटेड का ही इस्तेमाल करेंगे कोर के लिए, ताकि उसकी परमेबिलिटी ज़्यादा से ज़्यादा रह सके और उसमें से जो हो लॉसेस कम से कम हो सके। यानी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A cold rolled grain oriented. अगला सवाल है, which TRANSFORMER is use to measure high voltage installation, यानी हाई वोल्टेज मेजर करने के लिए कौन से TRANSFORMER का इस्तेमाल करेंगे। Option number A potential TRANSFORMER, option number B ignition TRANSFORMER, option number C pulse TRANSFORMER, option number D constant voltage TRANSFORMER.
अब अगर हमको अगर हाई वोल्टेज मेजर करना है, अगर हाई हाई वोल्टेज इंस्टॉलेशन है वहाँ का अगर वोल्टेज मेजर करना है, वहाँ पर हमको क्या लगेगा? पोटेंशियल TRANSFORMER. क्या लगेगा? पोटेंशियल TRANSFORMER. तो पोटेंशियल TRANSFORMER यानी का इस्तेमाल हम किस लिए करते हैं? High voltage measurement with the help of low range voltmeter. अब हमारे पास क्या अगर लो रेंज वोल्ट मीटर अवेलेबल है और हमको क्या मेजर करना है? हाई वोल्टेज, तो हाई वोल्टेज मेजर कर सकते हैं हम लो वोल्ट लो रेंज के वोल्ट मीटर के साथ, लेकिन उसके साथ इस्तेमाल करना पड़ेगा हमको पोटेंशियल TRANSFORMER. पोटेंशियल TRANSFORMER क्या आता है? Basically voltage step down transformer. क्या है? Voltage step down transformer. अब हम यहाँ पर टर्न्स रेशियो और सेकेंडरी वोल्टेज, पोटेंशियल TRANSFORMER का टर्न्स रेशियो और वोल्ट मीटर की रीडिंग, इसके कैलकुलेशन से हम ट्रांसफॉर्मेशन का टर्न्स रेशियो के इस्तेमाल करके हम हाई वोल्टेज इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। इसलिए अगर हाई वोल्टेज मेजर करना है वहां पर हम पोटेंशियल TRANSFORMER का इस्तेमाल करेंगे। यानी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A, potential transformer. अगला सवाल है what is the function of top flop switch of Buchholz relay in transformer. यानी TRANSFORMER में जो बकल्स रिले है उसके टॉप फ्लॉप स्विच का क्या कार्य है? ऑप्शन नंबर ए है activate in moisture presence, option number B है activate at high temperature condition, option number C है activate at open circuit condition, option number D है ऑपरेट एट ओवरलोडिंग कंडीशन। अब जो TRANSFORMER के अंदर जो बकल्स रिले है, बकल्स रिले क्या है? गैस ऑपरेटेड, क्या है? गैस ऑपरेटेड रिले। इसका इस्तेमाल हम क्या करते हैं, 500 एमवीए का अगर TRANSFORMER है तो उसके ऊपर हम क्या करते हैं, इसका इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ पर इसका जो टॉप फ्लॉप है, तो टॉप फ्लॉप कब ऑपरेट होगा? जब भी ओवरलोड कंडीशन होंगे। ओवरलोड कंडीशन यानी यहाँ पर स्लो ग्लोइंग फॉल्ट हुआ है, छोटा मोटा फॉल्ट होगा, उस टाइम में टॉप फ्लॉप जो स्विच है वो एक्टिवेट होगा और वहां पर अलार्म साउंड होगा। यानी इस क्वेश्चन का आंसर है option number D, activate at overload condition. अगला सवाल है what is the function of conservator in transformer. TRANSFORMER में कंजर्वेटर का काम क्या है? Option number A, allow expansion of oil level due to load variation. Option number B है transfer the heat to atmosphere. Option number C है allow to release internal pressure. Option number D है प्रिवेंट द मॉइस्चर एंट्री। अब जो कंजर्वेटर टैंक जो होता है, कंजर्वेटर टैंक आ रहा था TRANSFORMER मेन टैंक के ऊपर। अब जब भी TRANSFORMER के ऊपर जब लोड बढ़ता है तो TRANSFORMER का ऑयल क्या होता है, एक्सपांड होता है। और एक्सपांड होने के बाद में क्या होता है, जो कंजर्वेटर है तो कंजर्वेटर उसको अलाउ करता है, उतना स्पेस देता है ताकि ऑयल एक्सपांड हो सके इजीली और लो से लोड कम होने के बाद में ओरिजिनल पोजीशन पे आ सके। यानी यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर ए है वो सही आंसर होगा, allow expansion of oil due to overload और लोड वेरिएशन। यानी इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए सही आंसर। अगला सवाल है what is the purpose of providing explosion vent in the power transformer. Power transformer में विस्फोट वेंट का इस्तेमाल क्यों किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए है air releasing, option number B है pressure releasing, option number C है heat releasing, option number D है मॉइस्चर रिलीजिंग। अब जो एक्सप्लोजन वेंट रहता है जिसको विस्फोटक वेंट कहते हैं, अब इसका इस्तेमाल क्या होता है, जब भी TRANSFORMER में हीट हो या ऑयल जैसा एक्सपांड हो तो उसकी वजह से जो गैसेस वगैरह जो प्रोड्यूस हो गए वो क्या होता है, उसको क्या करते हैं TRANSFORMER के अंदर क्या करते हैं प्रेशर क्रिएट करते हैं। अब वो प्रेशर से TRANSFORMER हमारा ब्लास्ट ना होने इसलिए हम क्या करते हैं वहाँ पर एक्सप्लोजन वेंट देते हैं ताकि जो भी प्रेशर इंटरनल जो भी प्रेशर क्रिएट हो वो प्रेशर क्या करेगा ओपन टू एटमोस्फेयर को डिस्चार्ज हो सकते हैं ईजिली, यानी बाहर जाएंगे एटमोस्फेयर में ईजिली डिस्चार्ज हो सके। यानी यहाँ पर जो है ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, प्रेशर रिलीजिंग। अगला सवाल है what is the function of Buchholz relay in power transformer, यानी पावर TRANSFORMER है बकोल्स रिले का इस्तेमाल कार्य क्या होता है। Option number A protection from high temperature, option number B protection from moisture entering in the oil, option number C है protection from both overload and short circuit condition, option number D है protection from pressure loading in tank. अब यहाँ पर जो बकॉल्स रिले है, बकॉल्स रिले क्या से आता है हमारा गैस एक्टिवेटेड रिले, कौन सा है गैस एक्टिवेटेड रिले। अब इसका जो इस्तेमाल है हम इस्तेमाल किस लिए करते हैं, दो कं-, दो कंडीशंस के लिए, एक ओवरलोडिंग के लिए, दूसरा शॉर्ट सर्किट कंडीशन के लिए। यहाँ पर क्या था, दो स्विच रहते हैं इसके अंदर, कितने स्विच रहते हैं, दो स्विच, एक, एक टॉप फ्लॉप दूसरा बॉटम फ्लॉप। अब यहाँ पर क्या होगा, जो टॉप फ्लॉप है क्या करता है, जब भी TRANSFORMER ओवरलोड होगा या कोई छोटा मोटा फॉल्ट होगा तो क्या वहाँ पर अलार्म साउंड करेगा, किसकी वजह से, टॉप फ्लॉप की वजह से। और जो बॉटम फ्लॉप है वो कब होगा, जब लार्ज फॉल्ट अगर क्रिएट होगा, जैसा शॉर्ट सर्किट कंडीशन है। अब वहाँ पर क्या होगा, हमारा सर्किट क्या करेगा, रिले को सिग्नल देगा और रिले क्या करेगा, पूरा सर्किट ब्रेकर हमारा ऑपरेट करके पूरा सर्किट हमारा ट्रिप करेगा। यानी बकॉल्स रिले का इस्तेमाल हम protection from overloading as well as short circuit condition के लिए करेंगे। यानी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, protection from both overloading and short circuit. अगला सवाल है how to determine copper loss in transformer. Transformer में कॉपर लॉस का मूल्यांकन किस तरह किया जाता है। Option number A short circuit test, option number B impulse test, option number C ratio test, option number D open circuit test. अब यहाँ पर अगर किसी TRANSFORMER का कॉपर लॉस अगर फाइंड करना है तो वहां पर हमको क्या करना है, शॉर्ट सर्किट टेस्ट परफॉर्म करना होगा। शॉर्ट सर्किट टेस्ट में हम क्या करेंगे, जो भी वाट मीटर का रीडिंग इंडिकेट करेगा वो, वो टोटल क्या होगा हमारा शॉर्ट सर्किट टेस्ट में कॉपर लॉस इंडिकेट करेगा। यानी कॉपर लॉस अगर फाइंड करना है TRANSFORMER पर तो वहां पर हमको कौन सा टेस्ट लेना होगा, शॉर्ट सर्किट टेस्ट। यानी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A short circuit test. अगला सवाल है which losses of transformer is determined by short circuit test. TRANSFORMER में शॉर्ट सर्किट टेस्ट द्वारा कौन से लॉसेस का मूल्यांकन किया जाता है। Option number A Windage loss, option number B है copper loss, option number C है hysteresis loss, option number D है एडी करंट लॉस। अब जब भी हम अगर TRANSFORMER के शॉर्ट सर्किट टेस्ट की बात करें, सब पिछले क्वेश्चन में था, अब यहाँ पर क्या होगा, जब भी अगर हम शॉर्ट सर्किट टेस्ट लेंगे तो वहाँ पर हमको कॉपर लॉस टोटल मिलेंगे। यानी शॉर्ट सर्किट टेस्ट में जो वैट मीटर का रीडिंग है वो क्या इंडिकेट करेगा, total copper loss of transformer. और यहाँ पर जो है शॉर्ट सर्किट में जो रेटेड करंट फ्लो होगा, रेटेड करंट की वजह से टोटल TRANSFORMER के रेटेड कॉपर लॉस हमको वहाँ पर मिल जाएंगे। यानी अगर हमको यहाँ पर शॉर्ट सर्किट टेस्ट लेंगे तो यहाँ पर हमको क्या मिलेगा, कॉपर लॉस ऑफ TRANSFORMER. यानी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B copper loss. अगला सवाल है what is the purpose using laminated core in transformer, यानी TRANSFORMER में लैमिनेटेड कोर का इस्तेमाल क्यों किया जाता है। अब यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए है reduce copper loss, option number B है reduce hysteresis loss, option number C है reduce eddy current loss, option number D है रिड्यूस मैकेनिकल लॉस। अब यहाँ पर क्या आता है, जब भी कोर रहती है तो कोर थ्रू जब भी मैग्नेटिक फ्लक्स हमारा ट्रैवल करता थ्रू, थ्रू दी कोर, उसमें क्या होता है, जितना कोर, जितने magnetic field primary side produce हुआ, ऐसा जरूरी नहीं है कि उतनी ही सेकेंडरी साइड क्या हुआ लिंक होगा। इसमें क्या होता है, कुछ ट्रांस, कुछ मैग्नेटिक फील्ड जो है या कुछ मैग्नेटिक फ्लक्स जो क्या होते हैं लीक होते हैं, क्या होते हैं लीक होते हैं। अब वो लीक होने के बाद क्या होता है, किसी कोर के साथ लिंक हुई, उसमें क्या होता है लीकेज लॉस, क्या होता है लीकेज लॉसेस। अब लीकेज लॉसेस की वजह से जो करंट सर्कुलेटिंग करंट जो फ्लो होता है उसको क्या कहते हैं एडी करंट, क्या होता है उसको हम एडी करंट। अब उसकी वजह से क्या हुआ, जब कोर में से जो करंट क्या हुआ हमारा सर्कुलेट हुआ, अब कोर को में सर्कुल करंट जैसा जैसा सर्कुलेट हुआ उसको दूसरा तो कोई पाथ नहीं है, कोर कैसा हमारा कंप्लीटली शॉर्ट सर्किटेड पाथ है। अब कोर का जो इंटरनल रेजिस्टेंस है उसकी वजह से क्या हुआ, वहां पर क्या हुआ कुछ अमाउंट में हीट क्रिएट होंगे I square R due to flow of eddy current और इंटरनल रेजिस्टेंस ऑफ कोर। अब यहाँ पर जो जो लॉस और लॉस का के फॉर्म में हीट के फॉर्म में डिस्ट्रॉय होगा। और वो कौन सा लॉस होगा हमको, हम वहाँ पे कहते हैं एडी करंट लॉस। अब एडी करंट लॉस मिनिमाइज करने के लिए हम क्या करते हैं, कोर को लैमिनेट करते हैं, क्या करते हैं लैमिनेट करते करते हैं, ताकि जिस वजह से जो लॉसेस क्रिएट हुए वो लॉसेस वो लीकेज जो फ्लक्स है वो लीकेज ही हो ना सके उसके साथ, इसलिए हम उसको क्या करते हैं लैमिनेट करते हैं, क्या करते हैं उसको लैमिनेशन करेंगे। तो यहाँ पर क्या हुआ, लैमिनेशन का मेन पर्पस क्या है, एडी करंट लॉस को कम करना है। किसको करना है, एडी करंट लॉस को कम करना। यानी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C reduce eddy current loss. अगला सवाल है why ferrite core is use in audio receiver, यानी ऑडियो रिसीवर में फेराइट कोर का इस्तेमाल क्यों किया जाता है।
ऑप्शन नंबर ए है reduce electric interference, option number B है reduce constant losses, option number C है increase the quality of sound, option number D है increase the efficiency of receiver. अब यहाँ पर हम फेराइट कोर का इस्तेमाल क्यों करते हैं? ताकि हम जो TRANSFORMER के कांस्टेंट लॉसेस है, कांस्टेंट लॉसेस कौन से, एक एडी करंट लॉस, दूसरा कौन सा हिस्टेरिसिस लॉस। अब यहाँ पर हिस्टेरिसिस मेनली क्या होता है, हिस्टेरिसिस लॉस। क्यों कि क्या होता है, due to magnetic reversal property की वजह से। अब हम अगर फेराइट कोर का इस्तेमाल करेंगे तो उसका जो परमेबिलिटी है बहुत स्ट्रॉन्ग परमेबिलिटी है बाकी अदर कंपेरेटिव अदर मटेरियल के कंपेरेटिवली। अब जितना ज़्यादा परमेबिलिटी रहेगा उतना जब उसका जो हिस्टेरिसिस लॉसेस भी क्या हो जाएंगे, कम हो गए। हिस्टेरिसिस लॉस किसका पार्ट है, कांस्टेंट लॉसेस का। किसका पार्ट है, कांस्टेंट लॉस, जिसको हम कोर लॉस बोलते हैं, eddy current as well as hysteresis loss. अब यहाँ पर फेराइट कोर का इस्तेमाल हम इसलिए करेंगे ताकि जो हिस्टेरिसिस लॉस वो कम हो सके। हिस्टेरिसिस लॉस किसका पार्ट है, कांस्टेंट का। जैसा हिस्टेरिसिस लॉस कम होगा वैसे क्या होगा, कांस्टेंट लॉस कम होगा। यानी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B, to reduce constant losses.
तर विद्यार्थी मित्र हो, अशा प्रकारे आज आपण युनिट क्रमांक 16 TRANSFORMER या चॅप्टरवरील काही महत्त्वपूर्ण MCQs पाहिले. तर विद्यार्थी मित्र हो, अशा प्रकारे आपण electrician व wireman ट्रेडच्या प्रथम वर्षातील 1 ते 16 युनिटचे MCQs पाहिले आहेत. याची प्लेलिस्ट तयार केली असून आपण ती पाहू शकता. पुढील व्हिडिओमध्ये आपण दुसऱ्या वर्षातील युनिट क्रमांक 17 डीसी जनरेटर या चॅप्टरवरील काही महत्त्वपूर्ण MCQs पाहणार आहोत. तेव्हा भेटूयात पुढील व्हिडिओमध्ये एका नवीन माहितीसह. हा व्हिडिओ आवडल्यास लाईक करा, शेअर करा व आमच्या ivvponline या youtube चॅनलला सबस्क्राईब करा. बेल आयकॉनमधील ऑल नोटिफिकेशनला क्लिक करा, जेणेकरून नवनवीन व्हिडिओची माहिती आपणास मिळेल. धन्यवाद.